नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज़ 22 टुडे और इस वक्त हम हैं पंचायत के दौरे पर। पंचायत के दौरे पर अभी बिहार में, बिहार क्या पूरा देश में महंगाई के खिलाफ यूथ कांग्रेस कर्ताओं ने अपना मोर्चा खोल चुका है और इसी वक्त है बिहार प्रदेश यूथ कांग्रेस महासचिव जितेंद्र यादव जी और इनसे बात करते हैं कुछ महंगाई पर। सर, अभी देश में बहुत महंगाई बढ़ चुकी है, खाद्य तेल के दाम 200 पार बढ़ चुका है, इस पर आप अभी तक क्या किया है?
देखिए, मोदी जी जब 2014 में आए थे तो उन्होंने एक नारा दिया था, बहुत हुई महंगाई की मार अब की बार मोदी सरकार। तो हमारी सरकार में जो गैस था वो 400 का मिलता था। हमारी कांग्रेस की जो सरकार में डीजल पेट्रोल जो था वो साठ सत्तर रुपये लीटर था और सरसों का तेल जो था वो साठ से जो है ना सत्तर रुपये लीटर मिला करता था। दूध जो है पच्चीस रुपये तीस रुपये लीटर मिलता था। जैसे कि आप समझिए कि महंगाई डबल हो चुका है देश में।
सरकार बोल रही है कि हम कालाबाजारी बंद कर रहे हैं। जो पहले सब्सिडी, जैसे गैस का आपने नाम लिया तो सब्सिडी पहले कालाबाजारी होती थी, लेकिन अब डायरेक्ट पब्लिक को, जो आम जनता को खाते में डायरेक्ट आ रहा आ रहा है।
सब्सिडी तो बंद जो कर दिया गया है।
सब्सिडी बंद हो चुकी है।
सब्सिडी जो है ना सरकार ने छीन लिया है और गरीबों के सामने की जो रोटी है वो भी सरकार जो है ना छीनने पे आमादा है।
सरकार कह रही है महंगाई के कारण है कोरोना वायरस।
देखिए, इससे पहले भी हमारे देश में बहुत सारी जो महामारियाँ, हैजा है, टीबी है, मलेरिया है, बहुत सारी ऐसी जो है महामारी थी जिससे पूरा से गांव से गांव जो ख़त्म हो जाया करता था। लेकिन कांग्रेस की गवर्नमेंट रही हो या अदर कोई भी गवर्नमेंट रही हो, उन्होंने देश को कभी नीलाम नहीं किया। आज मोदी सरकार क्या कर रही है, एनटीपीसी को नीलाम कर दिया, नेशनल हाईवे जो है ना नीलाम होने जा रहा है, रेलवे का सारा जो है ना प्लेटफॉर्म बेच दिया गया, एयरपोर्ट बेच दिया गया। भारत की जो नवरत्न कंपनियां हैं सबको भारत सरकार नीलाम कर रही है। अब बताइए, इस देश में अगर
सरकार बोलती है कि बेचे नहीं है, उसको हम एज लाइक कंट्रैक्ट पर दिए हैं ताकि वहाँ पर आम पब्लिक को अच्छी सुविधा मिल सके।
अगर आम आदमी को अच्छी जो है सुविधा देनी है तो मैं माननीय प्रधानमंत्री जी को जो है मुफ्त में जो है सलाह देना चाहता हूँ कि आप रेलवे का जो है ना किराया जो है ना कम कर दीजिए। आज देखिए सात सालों में किराया रेलवे का डबल हो गया है। जो आम आदमी पाँच सौ रुपये में दिल्ली और पंजाब जाते थे मजदूर, आज वो दो हज़ार रुपये में जाने के लिए मजबूर हैं। ये सात सालों में इतनी महंगाई हुई कि जनता जो है ना त्रस्त हो चुकी है और युवाओं के पास कोई रोजगार नहीं है। नोटबंदी, जीएसटी और ये जो है कोरोना महामारी ने पूरे देश के युवाओं को रोड पे ला के खड़ा कर दिया है। युवा
सरकार तो बोला कि सरकार देश में विकास हो रहा है।
अगर देश में अगर विकास हो रहा है तो दिखाइए ना कहाँ विकास हो रहा है। मोदी जी ने कितने मेडिकल कॉलेज बनाए हैं, कितने जो है ना सरकारी अस्पताल बनाए हैं, कौन कौन सी जो है सरकारी जो है कंपनियों की जो है ना उन्होंने नींव रखी है जहाँ पे लाख दो लाख लोग युवाओं को नौकरी मिल गई है। उन्होंने कहा था कि हम एक साल में दो करोड़ युवाओं को रोजगार देंगे।
आज उन्होंने सात सालों में कम से कम डेढ़ करोड़ युवा जो है बेरोजगार हो गए हैं और आज उनके पास रोजी रोटी नहीं है। वो डिग्री होने के बाद भी जो है घर बैठे हुए हैं और उनके माता पिता परेशान हैं कि अब इनका भविष्य में क्या होगा। हमारा देश जो है अंधकार की तरफ़ जा रहा है। जिस मोदी सरकार ने कहा था कि हम देश नहीं बिकने देंगे और मैं देश नहीं झुकने दूँगा, और यही प्रधानमंत्री जी की सरकार में अरुणाचल में चाइना आकर के चार किलोमीटर अंदर आ चुका है। और एक तरफ़ जो है पूरा देश की जो सरकारी संस्थाएँ जिस पे हमारे भारत को गौरव था, जिससे भारत की सारी एजेंसियाँ चलती थी, आज अगर भारत सरकार की सारी कंपनियाँ अगर जो प्राइवेट हो जाएगी तो इस देश में जो है ना नौकरी कहाँ मिलेगी सरकारी? और जब सरकारी नौकरी ही नहीं रहेगी तो हमें आपको जो है रोज़गार कहाँ से मिलेगा?
ये सरकार दावा करती है कि जो मेरे समय में विकास हुआ उस समय कांग्रेस का जो था शासनकाल था उतना विकास नहीं हो पाया। जैसे आपने बोला कि चाइना आ गया है तो अभी जैसे मोदी जी सर्जिकल स्ट्राइक किए हैं उस समय इस तरह का जो सर्जिकल स्ट्राइक होता था वो कांग्रेस के समय में नहीं होता था।
देखिए, कांग्रेस का इतिहास देखिए, नाइन्टी जो है ना सेवेंटी वन में कांग्रेस की प्रधानमंत्री थी आदरणीय राज जो इंदिरा गांधी जी, उन्होंने पाकिस्तान के दो टुकड़े किए थे और बांग्लादेश आज जो है आज़ाद देश है और हमारे हिंदुस्तान से अच्छी खासी जीडीपी बांग्लादेश की है। आज हमारा जो देश है जिसने एक को आज़ाद कराया।
सरकार कहती है जीडीपी गिरने का कारण है देश में महामारी और कांग्रेस के समय में महामारी नहीं आई थी, उनका ये कहना है।
देखिए, महामारी का वो आड़ ले रहे हैं, लेकिन मोदी सरकार जो है ना विफल हो चुकी है। जब देश की एजेंसियों ने, हेल्थ मिनिस्ट्री ने अलर्ट किया था कि देश में जो है आ रहा है महामारी, आप अलर्ट हो जाइए, जितने भी नेशनल एयरपोर्ट थे अगर उसको जो है ना क्वारंटाइन कर दिया जाता और देश में जितनी भी जो फ्लाइटें आ रही थी जो है ना चाइना से, अमेरिका से, पूरे जो विदेश से, अगर उसी समय सारी यात्रियों को अगर वो जो है ना एक तरफ रखते और उनका अच्छा ट्रीटमेंट होता तो देश में कोरोना नहीं फैलता। सरकार का फेलियर है जो इस देश में जो है ना कोरोना फैला। और उसी समय हम आपको बता दें कि वो नमस्ते जो है ना डोनाल्ड जो है ना ट्रंप कर रहे थे गुजरात के अंदर, जहां 25 लाख लोगों का एक जगह पे उन्होंने कार्यक्रम रखा था और आगरा का उन्होंने जो है उनको जो है डोनाल्ड जो है ट्रंप को लेके गए थे और एक तरफ देश ने पूरी दुनिया में महामारी फैली हुई थी। तो ये सरकार का फेलियर है जो आज देश जो है इस जगह पे पहुंचा हुआ है। मोदी सरकार फेल हो चुके हैं, उनसे देश नहीं संभल रहा है। उनको चाहिए कि देश के प्रधानमंत्री पद से इस्तीफा दे देना चाहिए उनको।
कन्हैया कुमार जी अपने सीपीआई पार्टी छोड़कर कांग्रेस में आए हैं, क्या अपने पार्टी से नाराज है?
देखिए, कन्हैया कुमार जी देश के युवाओं के लिए बहुत अच्छे माइंडेड नेता हैं। हम लोग उनको लाइक करते हैं। जब वो जो सीपीआई में थे तब भी हम उनको लाइक करते थे, क्योंकि उनका विचारधारा सेकुलर विचारधारा है और कांग्रेस पार्टी का जो है विचारधारा है।
क्या वो अपने पार्टी में सीपीआई में रहकर भी अपने विचारधारा को आगे बढ़ा सकते थे?
देखिए, सीपीआई जो पार्टी है उसमें उनका क्या है नहीं है ये तो मैं नहीं बता सकता, लेकिन अगर वो कांग्रेस में आए हैं तो कांग्रेस पार्टी और हम सब उनका स्वागत कर रहे हैं।
वो तो वो तो बीजेपी में जाएँगे तो बीजेपी वाले भी स्वागत करेंगे। वो तो सब जिस पार्टी में जाएँगे कन्हैया कुमार जी वो पार्टी स्वागत करेंगे। लेकिन उनका जो अपने विचार को था, क्या अपने पार्टी से नाराज़ है? क्या इस पार्टी में कुछ फुट पड़ रही है क्या सीपीआई पार्टी में?
देखिए, जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी में उन्होंने अपना जो है जो है शिक्षा ग्रहण किया और वहाँ के अध्यक्ष रहे। और जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी की जो विचारधारा है वो जहाँ तक है जो है ना सेकुलर विचारधारा है। और हमारी कई राज्यों में जो है सीपीआई से हमारी गठबंधन है, जैसे बिहार हो गया, बंगाल हो गया, और भी जो है ना स्टेटों में जब हम लोकसभा चुनाव लड़ेंगे 2024 में तो हमारी सारी विपक्षी पार्टियों का गठबंधन होगा, जो हम मोदी सरकार से जो है ना चुनाव में एक होने जा रहे हैं। तो उसकी तैयारी हम अभी से कर रहे हैं, क्योंकि जो है मोदी सरकार फर्जी हिंदूवाद का नारा दे करके देश में भाई को भाई से लड़ाने का काम कर रही है। इस
नहीं तो आप बोले कि फर्जी हिंदूवाद तो बीजेपी वाले कहते हैं कि नहीं राहुल गांधी जी है ना फर्जी हिंदू है।
देखिए, वो फर्जी हिंदू कहाँ से हो गए? उनके जो है नाना जी पंडित जवाहरलाल नेहरू देश के प्रधानमंत्री रहे, ये इतिहास कहता है, ये मैं नहीं कहता हूँ। उनकी नानी जो थी इंदिरा गांधी, वो भी देश की प्रधानमंत्री, उनके पिताजी जो है स्वर्गीय राजीव गांधी, वो भी प्रधानमंत्री। तो जिस घर में तीन तीन प्रधानमंत्री रहा और जिसने इस देश को 60 साल तक अपने खून पसीने से जो है इंदिरा जी को जो है ना गोली मार दिया गया, इसलिए कि उन्होंने खालिस्तान एक देश बनने जा रहा था पंजाब में और ब्लू स्टार ऑपरेशन चलाया। उसके बाद जो है उनका पर्सनल बॉडीगार्ड जो था उसने इंदिरा जी की हत्या कर दी। तो आप बताइए, जिस महिला ने और जिस परिवार ने इस देश के लिए अपनी बलिदान दे दिए हो और जिसका खून का कतरा इस देश में हो, वो जो है ना कैसे जो है ना हिंदू कम हो सकता है। पंडित नेहरू ने कहा था जब मेरी मृत्यु हो जाए तो मेरे राख को जो है पूरे देश में छीड़ देना कि मैं इस देश की मिट्टी में जिंदा रहना चाहता हूँ। स्वर्गीय राजीव गांधी की जब बम से जो ब्लास्ट कर दिया गया तो उनका खून का कतरा इस देश के लिए है। और इस देश में 40 एजेंसियाँ बनाई गई, आईटीबीपी बनाया गया और इतने बड़े बड़े एम्स जैसे हॉस्पिटल बनाए गए, नेशनल हाईवे बनाए गए और इस देश को वहाँ तक पहुँचाया गया। और मोदी सरकार सिर्फ नफ़रत की राजनीति करती है और ये नफ़रत की राजनीति एक दिन ख़त्म हो जाएगी और मोदी जी का नाम लेने वाला कोई देश में नहीं रहेगा, क्योंकि ये देश में भाईचारा और प्यार मोहब्बत से ये देश चलता है, नफ़रत से नहीं चलता है।
तो बेरोजगारी और महँगाई को लेकर आगे आपके यूथ कांग्रेस पार्टी का आगे का क्या योजना है?
हम यही कहेंगे मोदी सरकार से, हमारा लोकतंत्र में जो है सरकार के खिलाफ धरना देना और हम हम अपनी मांग के लिए अगर प्रदर्शन करते तो हमारा संवैधानिक अधिकार है। आपको याद होगा स्मृति ईरानी जी ने भी एक समय था जब वो जो है रोड पे आ करके जो है ना गैस सिलेंडर ले करके और जो है ना गले में जो है ना आलू प्याज डाल करके जो है प्रदर्शन करती थी। आज वो कहाँ हैं? आज क्यों नहीं कहती हैं कि जो सिलेंडर एक हज़ार का क्यों हो गया, आप इसको जो है चार सौ का कर दीजिए। वो क्यों नहीं कहती हैं जो ना डीजल पेट्रोल एक सौ के पार हो गया है उसको दीजिए, क्योंकि स्मृति ईरानी जी कहती कुछ हैं करती कुछ है। मोदी सरकार जो है देश के नाम पे इस देश को बर्बाद कर रही है, देश के युवाओं को बिल्कुल एक अंधेरे की तरफ ले जाने का काम कर रही है।